हेलो दोस्तों, तो फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं vishvaa। तो आज का ये वीडियो सवाल के जवाब में है। सवाल ये है कि degree celsius का साइन कैसे बनाते हैं Microsoft Word में। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ हम साइन बनाना ही नहीं सीखेंगे, ये भी जानेंगे कि उसको कीवर्ड कैसे साइन करते हैं। यानी कि जब हम वो कीवर्ड प्रेस करेंगे तो degree celsius का साइन बन जाएगा Microsoft Word में। ठीक है, बस इतना करिएगा, ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा।
तो दोस्तों Microsoft Word का पेज ओपन है। अब अगर हमें degree celsius का साइन बनाना है, ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हम शॉर्टकट की यूज करेंगे ऑल्ट के साथ आई एस, ठीक है। तो ये देखिए सिंबल का ये देखिए बॉक्स यहाँ पे खुल गया, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, हमें पहला वाला सेलेक्ट करना है जो कि आपको यहाँ पर ये शो कर रहा है सिंबल। उसके बाद यहाँ पर फॉन्ट में सिंबल सेलेक्ट होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि आप में सिंबल नहीं सेलेक्ट हो रहा है तो इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आपको बहुत सारे देगा, यहाँ से आपको जाकर के ये सिंबल सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। ये तो हो गया सिंबल सिलेक्शन। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमें degree celsius का साइन यहाँ पर सर्च करना होगा। तो इस ड्रॉप डाउन पे आप नीचे इसको जब लेके आएंगे तो ये आपको धीरे धीरे बहुत सारे सिंबल दिखाएगा। यहाँ पर हमें degree celsius का साइन जो है वो सर्च करना है। तो ये देखिए ये रहा degree celsius का साइन, ये हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, ठीक। उसके बाद ध्यान से देखिएगा, हमें शॉर्टकट की पे क्लिक करना है। ये रही शॉर्टकट की, यहाँ पे पहले हमने degree celsius सेलेक्ट किया, उसके बाद हम जाएंगे शॉर्टकट की पे, इस पे क्लिक कर दीजिए तो शॉर्टकट की का ओपन आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें कोई कीवर्ड असाइन करना है, हम कोई भी कीवर्ड दे सकते हैं, लेकिन ऐसा कीवर्ड दे दीजिएगा जो जनरली मतलब Microsoft Word में यूज नहीं होता। जैसे मान लीजिए कि हम, अ, क-, कंट्रोल के साथ एस प्रेस करते हैं तो सेव एस का बॉक्स खुल जाता है, या कंट्रोल के साथ ओ करते हैं तो ओपन का बॉक्स खुल जाता है। तो ऐसा कोई कीवर्ड मत दीजिएगा जो ऑलरेडी यूज हो रहा हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं देता हूँ ऑल्ट के साथ थ्री, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ऑल्ट के साथ थ्री दे दिया, यहाँ पर ये आपको शो भी कर रहा है प्रेस न्यू, अ, शॉर्टकट की ऑल्ट के साथ थ्री, यानी कि जब मैं ऑल्ट के साथ थ्री प्रेस करूंगा तो degree celsius का साइन बन जाएगा। लेकिन अभी ये काम पूरा नहीं हुआ है। अभी क्या करना है, यहाँ पर हमें असाइन का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना होगा। ये देखिए, तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये इधर से हट करके इस वाले बॉक्स में आ गया, ठीक है। जब हमने ऑल्ट, अ, प्लस थ्री प्रेस किया था, ऑल्ट, ऑल्ट और थ्री के साथ प्रेस किया था तो यहाँ पर शो कर रहा था, और जब हमने यहाँ पे असाइन पे क्लिक कर दिया तो इधर आ गया, करंट की में आ गया, ठीक है। ये दिखा रहा है करंट की में आ गया। बस ये काम हमारा यहाँ से पूरा हो गया। उसके बाद हम यहाँ से क्लोज कर देते हैं। ये नीचे क्लोज का बटन आपको यहाँ दिख रहा है, इस पर क्लोज कर दीजिए, ठीक है। अब इसको तो चाहे आप हटा सकते हैं, जरूरत इसकी नहीं है। अब हमें बार बार सिंबल में जाने की कोई जरूरत नहीं है। सिंपल आप जैसे मान लीजिए मैंने 22 degree celsius लिखना है तो सिंपल मैंने 22 लिखा, उसके बाद मैंने ऑल्ट के साथ जैसे ही थ्री प्रेस करूंगा तो ये देखिए degree celsius का साइन यहाँ पर बन गया, ठीक है, 22, अ, degree celsius. तो इस तरह से हम degree celsius का साइन बना सकते हैं Microsoft Word.